आज बात करेंगे, आज हम बात करने वाले हैं लड़कों की कुंडली में जितने भी आपके मेल पार्टर हैं, जितने भी हमारे मेल पुरुष हैं, उनकी कुंडली में आज हम बात करेंगे वीनस की, कि उनकी कुंडली में वीनस का क्या योगतार है पिछली वीडियो में हमने बात किया था विमिन्स के बारे में और उनकी कुंडली में हमने देखा था जुपिटर के बारे में और जुपिटर से इस सारी चीज़े उनके बारे में बताया था कि जो वीडियो है इसे आप last तक देखें साथ ही साथ कोई consultancy चाहिए तो आप मारी app को download कर सकते हैं Instagram पे जोतिश खर hashtag से आप हमाँ जोड सकते हैं एक question कोशिश की जाती ही पंदर दिया जाए और ये ध्यान रखें कि watch till last because we master from basic से ही आप बन सकते हैं तो उतावला पन आप ना दिखाएं और जब भी आप vehicle चलाएं जब भी आप गाड़ी चलाते हैं तो आप से निवेटरन की seat belt आप बांधें और आप जब दो पहिया वाली vehicle चला रहे हैं तो आप helmet जरूर ही जरूर पहने चाहे आप short distance chart या फिर long distance chart चलिए अब बात करते हैं आपके chart की दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जो पुरुष होते हैं उनकी कुंडली में जो शुक्र होता है वो जो होता है उनके लिए उनकी aggressiveness को उनकी physics को उनकी sexuality को उनके love को इन सब को represent करता है तो अगर आपकी कुंडली में किसी भी भाव में यह आपने कहां देखना है D1 में देखना है यही condition आपको check करने है D1 में D9 में check करनी है और D60 में check करनी है तीनो चार्ट में आपने यह condition check करनी है क्या कि Venus जो है वो कहां पे बैठा हुआ है और किस नमबर के साथ बैठा हुआ है सिर्फ नमबर की बात करेंगे याँ बाकि किसी चीज की बात करने वाले नहीं है हम आपने देखना है किस नमबर में बैठा हुआ है एक से लेकर 12 तक वो किस नमबर में बैठा हुआ है उसके उपर हम calculation आज करेंगे देखे आप माली जै ये भारत का नक्षा है ये भारत के different states है आप किसी भी states में चले जाएं जो आपकी characteristics है वो आपके साथ ही जाएंगी हर states में इस चीज़ को आप note कीजिए तो ऐसे ही चीज़ यहाँ पे हम बात करेंगे जब शुक्र कहीं भी जाता है किसी नंबर के साथ तो क्या characteristics वो देगा आपके spouse के लिए वो चीज़ यहाँ पे बात करने वाले हैं हम चलिए अब बात करते हैं आपके चार्ट की तो D1, D6, D9 और आपने D60 चार्ट देखना है अपने चार्ट में चलिए जी अब देखिए दोस्तों अगर आपका ऐसा चार्ट है अपना उठा लिजे कुंडली आप कुंडली उठा लेते हैं तो आपके चार्ट में देखते हैं अगर कुंडली में कहीं भी एक या फिर आठ लिखा होता देखे एक और आर्ट जो होता है ये होता है आपका एरिज इसको एरिज कहते हैं मेश कहते हैं और ये आपका स्कॉर्पियो होता है जिसे हम रिक्षिक करते हैं और दोनों का जो लॉड होता है वो कौन होता है लॉड होता है मंगल जिसे हम कहते हैं मार्स तो आपने क्या देखना है? आपने देखना है कि अपनी आपकी कुंडली में अगर एक और आठ के साथ शुक्र देव बैठे हुए हो यह नमबर कहीं भी हो सकता है जैसा मैंने आपको बताया है कि यह आपका एक भारत है और इस भारत की डिफरेंट स्टेट्स हैं यहां भी हो सकता है एक नमबर यहां लिखा हो सकता है यहां लिखा हो सकता है कहीं भी आपके बारा खानों में एक लिखा हो सकता है या फिर यहां पर एक ना लिखा हो सकता है वहाँ पर अगर आप देख लेते हैं शुक्र देव आपके बैठे हुए हैं शुक्र देव आपके वीडियो बनाऊँ तो इसमें सारे concept आपको बताऊँगा ये भी apply कर दिया वो भी apply कर दिया तो अभी एक एक करके आप देखें ही रहाँ पे तो कि ये आपके लिए जानना बहुत जोरी है तो देखिए इस तरीके से आपकी कुंडली में कहीं भी इस तरीके से शुक्र एक या आठ में बैठ गया ये नमबर आपको एक आठ हो गया इसी तरीके से आपको दो और साथ में चेक करना है इसी तरीके से आपको तीन और चेक करना है चार नमबर में चेक करना है पार्च में चेक करना है और दस और ग्यारा में चेक करने, यही नमबर है, यही नमबरों के साथ अगर शुक्रदेव बैटे हैं, तो आपको conclusion देनी है चलिए, अब आपने देख लिए, माल लीजिए एक नमबर के साथ, यहाँ पर आपके एक के साथ, या फिर आठ के साथ कौन बैठा आपका, यहाँ पर शुक्रदेव जिसे हम कहते हैं, वीनस वो आपके इन नमरों में जाकर बैट गया है अब क्या होगा, इस केस में जो आपकी स्पाउस होंगी स्पाउस, देखिए, बैटे कहां है मंगल के घर में, तो definitely बोल्ड होंगी, stronger होंगी यह सारी characteristics उसमें होने वाली है और अपने सोभाओं में वो काफी ज़्यादा competitive nature की होंगी मतलब किसी की सुन नहीं सकती है लेकिन साथ ही साथ love, emotion, sexuality जिसे हम कहते हैं क्या हमारी wife sexy होगी या sexuality बहुत ज़्यादा appeal होगी की नहीं होगी वो सारी features उनमें रहने वाली है और ऐसे लोग life पसंद करते हैं क्या adventurous trip पे जाना बड़े बड़े चीजों को achieve करना और यह wife जो होती है आपको उपर थोड़ा सा motivate करती है आपको साथी साथ या आपको dominate होने का भी nature आपके उपर यह calculation करती है तो अब आपने क्या देखा एक और या आठ नमबर के साथ शुक्र देव बैठे हैं और spouse आपके aggressive हो जाएगी bold हो जाएगी, independent हो जाएगी sexuality हो जाएगी, unrealistic हो जाएगी goal oriented हो जाएगी और body जो होती होगी एकदम slim होगी slim और attractive body आपकी तरफ होने वाली है ऐसा ये एक नमबर में भी देखना है और आपने ये 8 नमबर में भी देखना है चलिए, ये आपने देख लिया अब बात करते हैं हम आपके चार्ट में अगर अगर इन खामों में कहीं भी 2 नमबर लिखा हो दो और साथ का मालिक कौन होता है दो और साथ का मालिक जो होते हैं वो शुक्रदेव स्वयम होते हैं स्वयम होते हैं शुक्रदेव और दो नमबर क्या होता है दो नमबर जो होता है इसे हम कहते हैं टॉरस, अर्थात विर्षब और इसे हम क्या कहते हैं spouse होगी, वो काफी सुन्दर क्योंकि शुक्र देख की अपनी ही राश्री है, सौम मे आ, उनकी voice जो होगी, वो काफी मीठी होने वाली है, बहुत ही सौम में चीजें को लाई करती होंगी और luxurious, आपकी खच्चे जी जरूर, खच्च कर वादे होंगी,Sp ben लगजीर यह जैसे कार हो गया, बंगला हो गया, फिल्में देखना, आर्ट्स हो गया, यह सारा कुछ उनमें खाना खाना, ओभी हेल्धी, और रेस्टरोण में जाना, फाइफ स्टारेस्टरों में, थ्री स्टरों में, सै gratis के श्टरों में जाना, तो लोयल्टी कहीत न कहीत बीच में लोयल नेचर के ये होते हैं जैसे रानिया होती हैं, प्रिंसिस होती हैं बिलकुल उसी तरह के से ये होती है और ऐसी ओरतें चाहती हैं कि उन्हें financially strong आदमी मिले, financially security वो चाहती हैं, इसलिए आपने देखा होगा जो बड़ी-बड़ी celebrities होती हैं वो ऐसे इनसान के साथ विवा करती हैं, ऐसे मेल पूर्ष्ट के साथ विवा करती हैं, जो financially strong होता है, चाहे एज उनकी चाहे उनसे एज में वो 10 साल, 5 साल कितने भी बड़े क्यों ना हो, चोटे क्यों ना हो लेकि उनका शुक्र उन्हें कहता है कि आपको इनकी तरफ जाना चाहिए तो मतलब ये हमेशा रिच स्पाउस की तरफ अग्रिसित होती है तो इस चीज़ को आपको नोट करना है, और ये आपने देख लए दो और साथ, इन में से किसी नंबर के साथ ये बैठा हो, कुंडली में कहीं भी तो ये आपका एक्सपेक्ट सी कहीं बात नहीं हो रही है चलिए, अब आगे बात करेंगे हम तीन और छे की रेकिए, एक साथ ही, दो राइकों की बहुत सारे जो प्लैनेट हैं, वो दो घर के मालिक होते हैं, तो वो साथ चीज़ एक से ही कवर हो जाती है, चलिए, आगे चलने से पहले सबस्क्राइब करतें, बैल बजा दें, ताकि जितनी वी वीडियो से ततकाल आपके पास पहुँचें, आप इंस्टाग्राम पे जूर सकते हैं, फेस्बुक पे भी आप जूर सकते हैं, चलिए, एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहेंगे, देखें, इंस्टाग्राम पे, फेस्बुक पे आपके कमेंट आ जाते हैं, कमेंट के रिप्लाई आपको कर दिया जाता है, उसके बाद, अगर माली जी किसी दिन में पास सो रिक्वेस्ट आई हैं, सो क्वैडिस पूछी करें, तो प्रियोर्टी वाई सब का नंबर आएगा, और घूम के आपका जो दूसी बार अगर आपने क्वेश्चन पूछा है, वो पांस दिन, छै दिन के बार आगा, क्योंकि प्रियोर्टी चलेगी, स्रीज चलेगी, तब ही आपको रिप्लाई मिलेगा, तो ये आप बिल्कुल ना, इस बात का हमें कंडेम करें कि हम आपको कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, परसनल कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, आप भाव नहीं देते, आप हम पे इंटरस्ट नहीं देते, देखिए ऐसा बिलकुल नहीं है सब को परेशानिया है, सब की समस्या है, सब को डील करना होता है अगर आपके चार्ट में, यहाँ पे कहीं भी 3 या 6 नंबर लिखा हो नोट कीजे, 3 और 6, यहाँ पे, यहाँ पे, किसी भी घर में यह नंबर लिखा हो सकता है कोई भी लगना आपका हो, और 3 और 6 कहीं आपको दिख रहा है और 3 और 6 नंबर में, तो कि यह क्या होता है, यह आपका जैमनी होता है जिसे हम मिथुन कहते हैं, और यह आपका विरगो होता है जिसे हम करनिया कहते हैं, दोनों के सवामी कौन होते हैं, बुद्ध होते है और शुक्र जाके बुद्ध के घर में बैठ जाता है तो देखें इन दोनों के साथ एक friendly राशیاں हैं शुक्रदेब की तो इन दोनों case میں अगर आदमी बैठता है तो शुक्र कहां बैठ गया? बुद्ध के घर में शुक्र जो होता है बुद्ध के घर में जा कर बैठ गया तो बुद्ध की क्या खासिएत है? बातुनी कई बात देखा होगा कई यहों की जो इस्तरियां होती है वो काफ़ी ज़्यादा बातुनी होती है लगाता बोलती चलियाती है creativity इन में भर भर के लगा होता है और fun मजा किया बहुत अच्छी होते हैं बहुत अच्छे मजा करते हैं और बातुनी charming nature होता है इनका helping hand होता है यह और very smart जिसे कह सकते हैं smart क्योंकि यह शुक्र है और बुद्ध है तो कपड़े पहनों का dressing styles dressing sense इन में काफ़ी अच्छा होता है और very active intellectual होती है और यह काफ़ी ज़्यादा living अपने जिंदा दिल जिसे हम कहते हैं जिंदा दिल relationship को create करती है और कहीं न कहीं इन लोगों का जो spouse होता है वो age में इनका कहीं न कहीं छोटा भी होता है आपको यह सारी case D1 में भी देखना है D9 में भी देखना है D60 में भी देखना हर चीज में case अगर तीनो चार्ट में तीनो चार्ट में शुक्र की एक ही स्थिती है तो definitely आपको वैसा ही spouse मिलेगा इसमें कोई शक नहीं है कोई इसमें problem नहीं है बिल्कु क्रैक्टर्स्टिक्स जो होती है वो बिल्कुल वैसे ही होंगी चलिए अब आगे बात करते हैं आपके चार्ट की मालीजे आपके चार्ट में कहीं भी चार नमबर लिखा हो इन चार नमबर कहीं भी लिखा हो सकता है कुनली में और इसके स्वामी कौन होते हैं इसके स्वामी जो होते हैं चार नमबर के मून होते हैं और राशी कौन सी होती है कैंसर होती है और शुक्रदेव जाकर इस घर में बैठ जाते हैं इन में जाकर शुक्रदेव बैठ जाते हैं वीनस जाकर यहाँ पर कहीं भी बैठ जाता है तो अब वो क्या आपको जर्नलाइस्ट कारेक्टस्टिक्स देगा आपके स्पाउस में वो देखने वाली चीज है देखे इस case में आपकी जो spouse होंगी emotional तो बहुत जादा होंगी अगर आप थोड़ा सा भी उन्हें कुछ कहा देंगी तो वो उस चीज को दिल से लगा लेंगी देखे और चंद्रमा है चंद्रमा की quality है तो मनोहर रंग होगा, सुन्दर होगी रूप रंग, सौम में, आइस जो होगी काफी सौम में होगी और पतले वो गुंडाले बाल जो उनके बाल होंगे, वो पतले वो गुंडाले होंगे स्वच ओस के जैसा उनका रंग होगा जैसा फॉक पड़ती है फॉक जैसा उनका रंग होगा बहुत clean होगा लेकिन थोड़ी सी वो बेचेन प्रकती कि अगर थोड़ा सा भी कुछ कह रहेंगे किसी भी चीज में वो जल्दवाद ही बहुत ज़्यादा करेंगे ऐसी स्तुरियों को सफेद वस्तर पहनना काफी शौकीन होती है और अगर मीठी वाणी के साथ इन से बात की जाए तो यह आपके दिल को भी जीत लेती है तो यह होता है जब आपकी कुंडली में चार नमबर लिखा हो चलिए अब बात करते हैं अगर आपकी कुंडली में अगर आपकी कुंडली में जो शुक्रदेव है तो यहां पे कहीं ना कहीं dominating nature show होने की capability होती है चिर्चड़ापन यहां पे ज़्यादा रहता है और जब चिर्चड़ापन रहेगा तो ऐसे लोगों की जो वानी होती है वाइस होती है काफी deep होती है जिसे हम कहते हैं बहुत सोच विचार के बोलती है ऐसी स्थियां ऐसे लोगों के घुमराले आपकी जो spouse होंगे उनके जो घुमराले बाल होंगे और साथी साथ मध्यम height भी कुछ ज़्यादा वड़ी नहीं होती है एक 5.2 से या 5.1 से लेकर 5.46 तक ही इनकी height होती है और self reliance जिसे कहते हैं दिर संकल्पी और दिर सोभाव जो होता है वो इन जातिकाओं का होता है मनोहा रूप और आकरती में ये काफी सुकंधित होती है तो ये ऐसे spouse की characteristics आपको देखने को मिल सकते हैं अगर आपकी कुंडली में ये features available हैं चलिए अब बात करते हैं आपके चार्ट में अगर बचा कौन यहां पे बसते हैं हमाई पास 10 और 11 नमबर अगर 10 और 11 नमबर कहीं भी लिखे हो 10 और 11 इन में से कोई भी number लिखा हो 10 लिखा हो या 11 लिखा हो 10 लिखा हो 11 लिखा हो कहीं भी लिखा हो ये number किसी भी घर में और क्योंकि ये देखिए ये जो number है ये शनी महराज का number और शनी महराज के घर में शुकरदेव आपके बैठ जाते हैं गूँराले बाल हो सकते हैं, थोड़ा से चेहरा जोगा, थोड़ा से darkness हो सकती है, फिर पूरा फिर complexion नहीं होता है इनका और चिचड़ा सोभाव जो इनका होता है, काफी दिल में हर चीज को बहुत ज़ादा ले ले लेते हैं, मतलब हर चीज में emotional होता है, लेकिन ये जो spouse होत पतले काफी होते हैं लंबे भी होते हैं थोड़े से और थोड़ा जुका हुआ शरीर रहता है कई बार देखा होगा शरीर ओरतों का जुका हुआ होता है गहरा रंग होता है इनका और बड़े दात होते हैं घनी बोहें हो सकती है इनकी थोड़े से क्रोधित सुभाव के होते ह क्रोधित जल्दी गुसा आ जाता है चिटड़ापन आता है मूफ लाकर जिसे कहते हैं बैड चनव ऐसी स्थिती इन में आ जाती है तो ऐसे चीज इसमें होता है साथी साथ ऐसे जो स्पाउस होते हैं जो होता है बहुतीक तत्व और आत्मा के सैयों को इसमें दर्शाता है तो ऐसे स्पाउस बहुत जादा आपके लिए एमोशन सकते हैं और ये काफ़ी जादा दिड्स भाव के होते हैं और आपके लिए एक प्यार की भावना रखते हैं तो निराश होने की जो तनी है शनी के घर में अगर शुक्र देख लिया तो घवराने की तो कामुख नेचर भी इन लोगों का जादा होता है Sexuality जो होती है उनमें काफी जादा भरी होती है चलिए अब बात करते हैं हम आपके चार्ट में किसकी अब बात करते हैं हम आपके चार्ट में ब्रिस्पती देव की अगर 9-12 नौ बारा का मतलब क्या हुआ धनी धनू हो गया इसका मतलब होता है Sagittarius दूसरा बारा नमबर Paisis होता है जिसका मतलब होता है Mean Rashi अगर इनके घर में 9-12 देखे कहां कहां लिखा हुआ है यहां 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 आपने 9-12 देख लिए हर जगर लिखा है कहीं भी लिखा हो सकता है 9 लिखा हो सकता है या 12 नमबर और 9-12 के नमबर अगर यहां पर शुक्र देव बैट जाते हैं तो ये बिर्सपती देव के घर में शुक्रदेव आकर बैट गए अब क्या होगा तो देखिए कैक्टिस्टिक्स तो आएंगी आएंगी बिर्सपती देव की भी आएंगी और शुक्रदेव की तो यहाँ पे जो प्यार होगा एक रियल लब मिल जाता है क्योंकि दोनों के दो पुरा हो सकता है, और clear thoughts होता है इनका अपनी जो वानी होती है, जो चीज कहनी है वो कह देनी है, किसी की परभान ही करते हैं कि ये मुझे क्या इस से प्रभाव होने वाला है, और ऐसे लोग जो होते हैं, काफी गंभी, reserve, nature के काफी होते हैं, क्योंकि ग्यान इन में भरा होता ह और ग्यान में ये संसारिक्ता से जुरू हुई अर्धातिक्मा को दिखाता है मतलब संसार में रहते हुए इस संसार में रहते हुए ये काफी जड़े स्प्रिचुलिजम इनमें काफी अच्छा होता है और जो भी बोलेंगे ये तोल मोल के बोलेंगे तोल मोल के बोलना भी इनकी characteristics इनकी आती है तो ये आपका ब्रिस्पती देव के बारे में सारा चार्ट हो गया तो दोस्तो ये था आपका लड़कों के लिए शुक्र देव के बारे में ये केस आपको D1 चार्ट में देख लेना है, D9 चार्ट में देख लेना है, D60 में तीनो केस में क्या देखना है? आपको शुक्री की स्थिती देखने हैं किस नंबर में बैठा हुआ है क्या स्टेटस है? तो वो सारी कॉम्पिनिशन आपको क्योंकि कुछ तो ऐसा होगा तो तीन चार्ट कुछ तो ऐसा कंक्लूजन दे रहे होंगे जो आपकी स्पाउस में मिलने वाला है तो देखिए अगर आपको वीडियो आनिες्स कवानी है तो वीडियो आनिलस्स का माध्यम भी अप्लिकेशन में दिया हुआ है आप वहां से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं वीडियो आनिस्स के माध्यम से भी आपकी कुछिश की जाती है प्रॉपर ढंग से analysis करने की आपको जो medium लगता है communication का आप वो कीजिए कहीं पे ऐसे restrictions नहीं है कि आप हमसे आकर पूछिए आप notes बनाए asloger आप भी बन सकते हैं सारी वीडियो देखें सब की वीडियो देखें और like तो जुरूर कर दिया करें मुझे confidence मिलता है आपके लिए और बहतरी क्योंकि जो वीडियो होती है मैं राशी के उपर जो चार्ट होता है राशी calculation पर मन्थ की पर साल की वो बिलकुल उस पे कम focus करता हूँ focus जो रहता है वो यह रहता है कि आपको basic चीजे और वो चीज़ जो तिली लाइफ में आती है तिली लाइफ में आपको problem करते हैं उस पे आपको focus किया जाए क्योंकि ऐसी वीडियों आपको बहुत कम मिलेंगी और जो common राशी के उपर हो गया साधे साथी के उपर हो गया यह वीडियों आपके YouTube पे Instagram पे हाट जगर कूट कूट के भरी होई है तो कुछ यूनीक सीखिए तो यूनीक चैनल के साथ जुड़िए आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद